हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग, नमस्कार। मैं निर्भय सर आप लोग सभी का अपने ऑनलाइन प्लेटफॉर्म EduFiber पे स्वागत करते हैं, welcome करते हैं। तो कैसे हो मेरे बिहार भाइयों, बिहार की बहनों, आप लोग के लिए बिहार सरकार ने बहुत ही बड़ी खुशखबरी इस साल के एंड में तो दे ही दिए थे और एक बार फिर से चार से चांद लगाने वाले हैं। तो जितने भी बिहार के युवा नौजवान साथी हैं जो बिहार में टीचर बनना चाहते हैं, अध्यापक बनना चाहते हैं, है ना, प्रोफेसर बनना चाहते हैं, उनके लिए बहुत ही सुनहरा मौका है। बिहार में डीएलएड की फॉर्म आ चुकी है। डीएलएड प्रवेश परीक्षा है ना, जो डीएलएड की जो प्रवेश परीक्षा होती है सत्र 2024-26 का ऑनलाइन एप्लीकेशन आ चुका है। कल ही नोटिफिकेशन आया था, है ना, बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के द्वारा। तो मेरे दोस्त कहाँ हो सभी लोग, जाग जाओ। कैसी परीक्षा होगी, क्या सिलेबस होगा, क्या एग्जाम का पैटर्न होगा, मैं सभी कुछ पर बारीकियों से आपको बताने वाला हूं। ए टू जेड बताऊंगा, किसी भी तरह का कंफ्यूजन आपको नहीं रखूंगा, ठीक है। तो हमारे साथ बने रहिए शुरू से अंत तक, इस चीज को देखिए ताकि समझ पाइएगा कि सिलेबस क्या है, उम्र योग्यता क्या है, एप्लीकेशन फी क्या लग रही है, है ना, प्रीवियस ईयर पेपर भी आपको मैं करवाता चला जाऊंगा, है ना। तो हमारे साथ जुड़े रहना। मैं डीएलएड का जितना भी क्वेश्चन पूछा गया विगत 10 सालों में, 15 सालों में, सबका करवाऊंगा, यहां तक कि प्रैक्टिस पेपर भी करवाऊंगा, ए टू जेड करवाऊंगा तैयारी, है ना। कल से ही लग जाएंगे आपके साथ हम। और इस बार जो टोटल सीटों की संख्या करीब करीब सैंतीस हजार है, है ना। तो वहां पर हम लोग क्या करेंगे, आपको पूरी रूप से आपको पढ़ाने की कोशिश करेंगे। तो देखिए यहां पर क्या लिखा हुआ है, बिहार डीएलएड प्रवेश परीक्षा 2024। 2024 में जो डीएलएड करना चाहते हैं उनके लिए ऑनलाइन एप्लीकेशन आ चुका है। तो ना लेट करो ना वेट करो, 2 तारीख से लेके 2 फरवरी से लेके 15 फरवरी तक ऑनलाइन की लास्ट डेट दी गई है। तो आप इन दिनों में क्या कर लीजिएगा, फॉर्म को भर लीजिएगा। और प्रवेश परीक्षा जो है वो मार्च के आसपास में होने वाली है। मैं ए टू जेड चीजों पर आपको बताने वाला हूं, कैसी कैसी सिलेबस होगी, है ना, किस प्रकार से आपको तैयारी करना है, मैं आपको किस प्रकार से पढ़ाऊंगा, कैसे आपको उस तैयारी के लायक बनाऊंगा, ए टू जेड मुद्दों पर बात करने वाले हैं। आइए सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं मैंने आपके लिए क्या लिखा है। देखिए फॉर्म आ गया है। सबसे पहले तो ये जान लीजिए कि जितने भी लोग ऐसे हैं जो बिहार में शिक्षक बनना चाहते हैं, डीएलएड करना चाहते हैं, उनके लिए फॉर्म आ चुका है। जाने कब होगी एग्जाम, ये मैं सब बताने वाला हूं, कब होगी एग्जाम, है ना। उसके बाद संपूर्ण सिलेबस के साथ, यानी पूरी सिलेबस होगी, उम्र योग्यता क्या होगा, एप्लीकेशन फी क्या होगा, ए टू जेड बताने वाला हूं। चलिए तो ना लेट करते हैं ना वेट करते हैं, मैं आपकी बारीकियों को बताने के लिए क्या हो जाता हूं, तैयार हो जाता हूं, ठीक है। नेक्स्ट, अब देखिए हम आप लोगों को बताने वाले हैं, क्या बताने वाला, ध्यान देना। ये देखिए आप, ये देखिए नोटिफिकेशन जो है वो निकाली गई है बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के द्वारा। क्या है देखिए, बिहार विद्यालय परीक्षा समिति, बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के द्वारा, है ना, विज्ञापन संख्या जो दिया हुआ है 2024 दिया हुआ है। क्या लिखी गई है, लिखा है देखिए, प्रारंभिक शिक्षा में डिप्लोमा डीएलएड, है ना, पाठ्यक्रम के सत्र चौबीस दो हजार चौबीस छब्बीस में नामांकन हेतु, जो वैसे चाहते हैं कि जो डीएलएड करना चाहते हैं तो पहले डीएलएड कॉलेज में आपको क्या करवाना पड़ेगा, नामांकन करवाना पड़ेगा। तो नामांकन करने के लिए क्या करना पड़ेगा, इंट्रेंस परीक्षा देने पड़ेगी, प्रवेश परीक्षा देने पड़ेगी, है ना। नामांकन हेतु डीएलएड संयुक्त प्रवेश परीक्षा, कौन सा प्रवेश परीक्षा, प्रवेश परीक्षा, यानी एग्जाम देकर पहले पास करोगे फिर बाद में आपका डीएलएड कॉलेज में एडमिशन होगी। के 2024 के आयोजन के संबंध में आवश्यक सूचना सूचना दी गई है। क्या सूचना दी गई है, आइए उन सभी चीजों पर हम बारी बारी से आपको देखो कहां कहां विशेष विशेष बातें हैं वो मैं आपको बताता हूं। देखिए क्या लिखा हुआ है, लिखा हुआ है कि देखिए क्या लिखा हुआ है, प्रशिक्षित संस्थानों में कुल स्वीकृत सीटों के विरुद्ध नामांकन के लिए चयन हेतु डीएलएड संयुक्त प्रवेश परीक्षा 2024 ऑनलाइन का आयोजन किया जाना प्रस्तावित है। ऑनलाइन आपकी एग्जाम होगी। ओके, देखिए उक्त प्रवेश परीक्षा हेतु ऑनलाइन माध्यम से दिनांक 2 फरवरी 2024 से 15 फरवरी 2024 तक, है ना, आवेदन आमंत्रित किए जाते हैं। यानी 2 तारीख से आप ऑनलाइन स्टार्ट कर दोगे, यानी कल से ही पेपर क्या हो चुकी है, आप ऑनलाइन कर सकते हो, फॉर्म को ऑनलाइन कर सकते हैं। और लास्ट डेट जो रखी गई है वो आपके 15 फरवरी रखा गया है। प्रवेश परीक्षा में उत्तीर्ण अभ्यर्थियों के नामांकन हेतु मेधा सूची यानी कि मेरिट लिस्ट एवं संस्थानों की प्राथमिकता यानी कि मेरिट कम चॉइस के आधार पर संस्थानों का आवंटन होगा, जिसके लिए समिति द्वारा अलग से विज्ञप्ति प्रकाशित की जाएगी। यानी जो है बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के द्वारा, है ना, आपको एक अलग से नोटिफिकेशन निकाल के आपको बताया जाएगा। आइए आगे की बात करते हैं। आगे क्या बात की गई है, आगे भी क्या क्या बात की गई, ये देखिए क्या लिखा हुआ है। लिखा हो गया है कि प्रारंभिक शिक्षा का डिप्लोमा, प्रारंभिक शिक्षा का डिप्लोमा डीएलएड अध्यापक शिक्षा का 2 वर्ष का व्यावसायिक कार्यक्रम, इसका उद्देश्य शिक्षा की प्रारंभिक व्यवस्था अर्थात कक्षा 1 से कक्षा 8 तक के लिए अध्यापकों को क्या करना, तैयार करना। यानी कि कक्षा 1 से लेकर कक्षा 8 तक के आपके लिए इसके लिए एलिजिबल होंगे। नेक्स्ट क्या लिखा हुआ है, अवधि। अवधि क्या होगा, डीएलएड कार्यक्रम 2 शैक्षणिक वर्षों की अवधि वाला होगा, यानी 2 साल का ही होगा। ये जो डीएलएड होगा वो कितने सालों का होगी, 2 सालों का होगा। किंतु विद्यार्थियों को इस कार्यक्रम में प्रवेश की तारीख से अधिकतम 3 वर्ष तक की अवधि इस कार्यक्रम को पूरा करने की अनुमति होगी। यानी ऐसा हो सकता है कि 2 से लग के 3 साल भी कभी-कभी लग जाती है, है ना। प्रत्येक वर्ष में कार्य करने में कम से कम 200 दिन होंगे, यानी आपको कम से कम 200 दिन ये डीएलएड कॉलेज में जाकर आपको पढ़ना पड़ेगा, जिसमें परीक्षा और प्रवेश की अवधि शामिल होगा, जिसमें आपको परीक्षा भी होगी और एंट्री भी शामिल होगी। नेक्स्ट आगे की बात करते हैं।
आगे मैं सिलेबस विलेबस सब कुछ बताऊंगा, शुरू से अंत तक देखना। अगर हमारी ये चीजों में जो आपको बताने जा रहा हूं, अगर इंफॉर्मेशन आपको सही लगे, समझ में आए, तो एक बार चैनल को क्या कर देना, लाइक ठोक देना। और अगर सच्चे बिहारी वासी हो, सच्चे बिहारी को चाहने वाले, तो एक बार क्या कर देना मेरे दोस्त, चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना मेरे दोस्त, क्योंकि मैं वो युवा हूं जो आपको एक चीज से एक चीज बताने वाला हूं। नेक्स्ट, यहां देखो क्या क्या शैक्षणिक योग्यता होना चाहिए। अब इनके लिए क्या योग्यता की आवश्यकता है। पहला देखिए, प्रशिक्षण संस्थानों में नामांकन हेतु शैक्षणिक योग्यता, यानी आपकी क्वालिफिकेशन क्या होनी चाहिए। उच्च माध्यमिक टेन प्लस टू अथवा इसके समकक्ष परीक्षा में कम से कम 50% अंकों वाले उम्मीदवार डीएलएड पाठ्यक्रम में प्रवेश के लिए पात्र हैं। यानी अगर आप चाहते हैं कि डीएलएड में हम ऑनलाइन फॉर्म भरे तो कम से कम आपको टेन प्लस टू पचास प्रतिशत अंकों से पास होना अनिवार्य है। नेक्स्ट, अगला क्या बातें है, है ना। दूसरा है कि नामांकन हेतु सभी आरक्षित कोटि निःशक्त उम्मीदवारों के लिए अर्हता अंकों के पांच प्रतिशत की छूट होगी। नेक्स्ट, अगला बात क्या है, पचास प्रतिशत अंकों के साथ मौलवी की परीक्षा पास करने वाले उर्दू अभ्यर्थियों को डीएलएड पर पाठ्यक्रम में नामांकन के पात्र हैं। यानी वैसे व्यक्ति जो मौलवी की परीक्षा दिए हैं और पचास प्रतिशत अंक लाए वो भी डीएलएड का फॉर्म को भर सकते हैं। इस प्रकार बहुत सारी सूचनाएं यहां पर दिखाई जा रही है, लेकिन जो मेन मेन सूचना है मैं आपको बताता हुआ चलूंगा, जो आपके लिए क्या है, बहुत ही जरूरी है। देखिए क्या लिखा हुआ है, देखिए क्या लिखे हुए हैं यहां पर। देखिए एक बहुत बड़ी जानकारी दी जा रही है, है ना, कमीशन की ओर क्या जानकारी दी जा रही है वो देखिएगा। देखिए क्या लिखा हुआ है कि डीएलएड पाठ्यक्रम में नामांकन हेतु लेने हेतु आयोजित होने वाली परीक्षा में सम्मिलित होने के लिए वैसे अभ्यर्थी भी आवेदन जमा कर सकेंगे जो वर्ष 2024 की उच्च माध्यमिक टेन प्लस टू अथवा उसके समकक्ष की वार्षिक परीक्षा 2024 में सम्मिलित होंगे। यानी वैसे विद्यार्थी जो 2024 में है ना क्या दे रहे हैं, आपको टेन प्लस टू का एग्जाम दे रहे हो, वो विद्यार्थी भी डीएलएड का फॉर्म को भर सकता है, है ना। लेकिन डीएलएड पाठ्यक्रम में नामांकन उच्च माध्यमिक टेन प्लस टू अथवा उसके समकक्ष की परीक्षा में 50% आरक्षित श्रेणी के उम्मीदवारों के लिए zero point five sorry point five sorry पांच प्रतिशत अंक पाकर उत्तीर्ण होने वाले विद्यार्थियों का क्या होगा, यानी छूट भी आपको दिया जाएगा। नेक्स्ट, अब मैं अब जरा सा अब एक मेन बात यहां पर देखिए क्या है, कहता है निदेशक शोध प्रशिक्षण शिक्षा विभाग बिहार पटना के पात्र बारह विविध ग्यारह दो हजार सोलह अंश सात सौ पंद्रह दिनांक तेरह बारह दो हजार बाईस के आलोक वैसे विद्यार्थी जो शास्त्रीय पॉलिटेक्निक आईटीआई या अन्य प्रकार की अन्य प्रकार की क्या अन्य प्रकार की योग्यता रखते हैं, है ना, अन्य प्रकार की योग्यता रखते हैं तो वे डीएलएड कोर्स में नामांकन के पात्र नहीं होंगे। यानी वैसे विद्यार्थी जो आपके शास्त्र, वैसे विद्यार्थी जो पॉलिटेक्निक कर चुका है, जो आईटीआई कर चुके हैं, वो विद्यार्थी डीएलएड प्रवेश परीक्षा 2024-26 जो सेशन है उसका फॉर्म को नहीं भर सकते हैं, है ना। एकदम ए टू जेड बताऊंगा, ए टू जेड, कोई भी कंफ्यूजन आपको दूर, सारा का सारा कंफ्यूजन मैं आपका दूर कर दूंगा। देखो एज लिमिट क्या होनी चाहिए, उम्र सीमा यानी कि एज लिमिट, अभ्यर्थी की न्यूनतम उम्र सीमा पहली जनवरी यानी कि 1 जनवरी 2024 को 17 वर्ष कम से कम होनी चाहिए सभी कोटि के लिए, चाहे वो कोई कोटि हो, चाहे वो कोई कैटेगरी के अंदर क्यों नहीं आते हो, ठीक है ना। प्रवेश परीक्षा है ना, एडमिशन प्रोसेस क्या है, देखिए क्या है, बिहार विद्यालय परीक्षा समिति द्वारा आयोजित डीएलएड ऑनलाइन संयुक्त प्रवेश परीक्षा प्राप्त अंक के आधार पर तैयार मेधा सूची मेरिट लिस्ट के अनुसार बिहार के सभी सरकारी और गैर सरकारी संविदा प्राप्त अध्यापक शिक्षा संस्थानों में प्रारंभिक शिक्षा डिप्लोमा डीएलएड कोर्स में नामांकन हेतु बिहार सरकार के आरक्षण नियमों के अनुसार सरकार द्वारा उर्दू, कला, वाणिज्य और विज्ञान के विषयों के लिए निर्धारित संस्थान एवं अभ्यर्थियों द्वारा महाविद्यालय के लिए प्राथमिकता कॉलेज चॉइस की दृष्टि पर रखते हुए ऑनलाइन कंप्यूटरीकृत रूप से अभ्यर्थियों को महाविद्यालय में आवंटित किया जाएगा। यानी आप जब एग्जाम दे दोगे ना, एग्जाम देने के बाद आपको कॉलेज का चॉइस करना है कि कहां कहां आपको एडमिशन लेना है, यह भी बातें इसमें साफ साफ लिख दी गई है। इसके बाद देखिए अब वर्टिकल रिजर्वेशन है, आरक्षण का भी मुद्दा यहाँ पर है, वर्टिकल रिजर्वेशन है, हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन है। अगर आप अगर आप S C S T O B C में आते हैं तो एस सी को मिलेगा कितना परसेंट, एस सी को मिलेगा आपको 20 परसेंट, एस टी को मिलेगा आपको 0.2 परसेंट, है ना, बी सी को मिलेगा आपको 18 परसेंट, ई बी सी को मिलेगा 25 प्रतिशत, और जो समान जो है आपके किसमें आर्थिक रूप से जो है आपको पिछड़े वर्ग में आते हैं ई डब्ल्यू एस को मिलेगा आपको कितना परसेंट, 10 प्रतिशत आरक्षण मिलेगा। यहाँ पर देखिए 36 आरक्षण भी दे रखा है, हॉरिजॉन्टल आरक्षण भी दे रखा है। ओके my dear, next आगे बढ़ते हैं। इसके बाद देखिए प्रवेश परीक्षा का पाठ्यक्रम क्या है। अब देखिए यहां पर क्या है, प्रवेश परीक्षा का पाठ्यक्रम क्या है भाई, क्या क्या पढ़ के जाना होगा एग्जाम के लिए। देखिए प्रवेश परीक्षा इंट्रेंस टेस्ट, प्रवेश परीक्षा ऑनलाइन माध्यम कंप्यूटर बेस्ड होगा, यानी कि आप सीबीटी टेस्ट दोगे, है ना, सीबीटी होगा, आपके कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा, है ना, क्लियर है, ऑनलाइन हो गया, ऐसे आयोजित होगी। इस परीक्षा में कुल प्रश्नों की संख्या 120 होगी, है ना, जो वस्तुनिष्ठ एवं बहुविकल्पीय होंगे, यानी कि एमसीक्यू होगा, ऑब्जेक्टिव टाइप होगा। प्रवेश परीक्षा की अवधि ड्यूरेशन कितने टाइम का होगा, प्रवेश परीक्षा की जो अवधि होगी वो 150 मिनट का होगा, यानी कि ढाई घंटे की होगी। अब इसमें पूछी क्या जाती है, देखिए प्रवेश परीक्षा का प्रारूप क्या क्या है। सामान्य हिंदी यानी कि जनरल हिंदी पूछा जाएगा, या फिर उर्दू लेंगे तो आपको उर्दू पूछा जाएगा, और इसमें टोटल प्रश्नों की संख्या 25 है और टोटल जो अंक मिलेंगे 25 मिलेंगे।
मैथ, यहाँ देखिए गणित लिखा हुआ है, गणित में टोटल 25 क्वेश्चन है, 25 अंक मिलेंगे। तो कल से हम लोग मिशन मोड में लग जाएंगे। अगर हमारी बताई गई सूचना आप लोगों को अच्छा लग रहा है, समझ पा रहे हैं, तो एक बार चैनल को लाइक कर दीजिए और चैनल पर विजिट किए हैं तो एक बार चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि मैं डीएलएड का क्लास बहुत ही बेहतरीन तरीका से सारे सब्जेक्टों का लेने वाला हूं। ना लेट करो ना वेट करो, धड़ाधड़ सब्सक्राइब कर दो, है ना, लगा दो आग पानी में और क्वेश्चन बना दो डीएलएड को तूफानी में। तो मैथमेटिक्स से 25 क्वेश्चन आएंगे, हिंदी से 25 क्वेश्चन आएगा, साइंस से आपको 20 क्वेश्चन आएंगे, है ना मेरे दोस्त। आपको समाज सामाजिक अध्ययन से आपको सोशल स्टडीज से आ जाएंगे कितना, 20 क्वेश्चन आ जाएंगे। समान अंग्रेजी से आपको 20 क्वेश्चन आ जाएंगे, है ना। तार्किक एवं रीजनिंग से भी आ जाएंगे 10 क्वेश्चन। तो रीजनिंग का 10 क्वेश्चन, साइंस का 20 क्वेश्चन, मैथ का 25 क्वेश्चन, हिंदी का 25 क्वेश्चन, आपको इंग्लिश का 20 क्वेश्चन। इस तरीका से देखा जाए तो टोटल प्रश्नों की संख्या कितनी है, 120, और 120 में आपको लाना कितना है, 120 मार्क्स टॉप करना है, है ना। टॉप करवाएगा मैं, तो मैं टंके की चोट पे कहता हूं, सारे सब्जेक्टों का बेहतरीन तैयारी आपको करवाऊंगा। इधर उधर कहीं में मत भटकना, लगा दूंगा आग पानी में और डीएलएड की एग्जाम को उड़ा दूंगा तूफानी में, ठीक है। नेक्स्ट, यहां पे देखिए प्रत्येक सही उत्तर के लिए एक अंक दिए जाएंगे। अगर आप एक क्वेश्चन को सही करोगे तो आपको एक अंक दिए जाएंगे। तो टोटल प्रश्न है 120, इसका मतलब आपको मार्क्स कितने मिलेंगे, 120 मिलेंगे, है ना। अब देखिए मिनिमम क्वालिफिकेशन मार्क्स कितना होना चाहिए। डीएलएड संयुक्त प्रवेश परीक्षा में उत्तीर्णता हेतु न्यूनतम अंक आरक्षित श्रेणी के उम्मीदवारों के लिए 35% लाना है, है ना। और जो आरक्षित श्रेणी में आते हैं उनको 30% लाना है। क्लियर है? आइए तो कमेंट करके बताइए आप लोग तैयारी कब से करना चाहते हैं, आप लोग तैयारी कब से करना चाहते हैं, कब से हमारे साथ जुड़ना चाहते हैं, सभी लोग कमेंट करके बताइएगा। और कौन कौन से विषयों की तैयारी करना चाहते हैं। अगर आप सारे विषयों की तैयारी करना चाहेंगे तो मैं सारे विषयों की तैयारी बहुत ही बेहतरीन तरीके से करवाऊंगा, है ना। कल से हमारे साथ लाइव जुड़ जाना, डीएलएड का बेहतरीन तैयारी मैं आपको करवाने वाला हूं। तो जल्दी जल्दी से आप लोग एक बार कमेंट करके बताओ। देखो किसको कितना पैसा लगने वाला वो मैं भी बता देता हूँ। भाई देख लो, अगर आप जनरल कैटेगरी के हैं, आर्थिक रूप से कमजोर है, ईडब्ल्यूएस में आते हैं, या फिर समान कोटि के हैं, पिछड़ा वर्ग के हैं, आपको ईडब्ल्यू ईबीसी के हैं, अत्यंत पिछड़ा वर्ग के, बीसी ईबीसी है ना, एससी एसटी में आते हैं, तो आपको देखिए जितने ऊपर वाले, अगर आप एस अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति में एससी एसटी में आते हैं तो सात सौ साठ रुपया लगेगा। और आपको आप बीसी में आते हैं, ईबीसी में आते हैं, या पर जनरल कैटेगरी में आते हैं, या ईडब्ल्यूएस में आते हैं तो आपको नौ सौ साठ रुपया लगेगा, ठीक है ना। उक्त परीक्षा में सम्मिलित होने हेतु केवल निर्धारित अर्हता रखने वाले परीक्षार्थियों से सिर्फ ऑनलाइन माध्यम से समिति के वेबसाइट है ना W W W D L Ed Bihar dot com पर आवेदन पत्र आमंत्रित किए जाते हैं और आवेदन पत्र एवं परीक्षा शुल्क दिनांक है ना दो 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 हजार चौबीस यानी कि दो फरवरी 2024 से लेके पंद्रह फरवरी 2024 तक स्वीकार किए जाएंगे। तो देर किस बात की, ऑनलाइन जल्दी से कर दो और क्लास आपका डीएलएड की यानी कि मैं जो है वो आपको चार फरवरी से लेना क्या कर दूंगा, स्टार्ट कर दूंगा, है ना। ये देखिए पूरा लिस्ट है, क्या क्या चीज देना होगा आपको मैं ये बता देता हूँ। ये भुगतान की प्रक्रिया है। अब देखिए फोटो की साइज क्या है, बहुत लोग ना फोटो की साइज में गड़बड़ी कर देते हैं। तो अपलोड करना आपको रंगीन फोटोग्राफ करना है और सिग्नेचर करना है। फोटोग्राफ का जो स्कैन साइज होना चाहिए वो फोटो होना चाहिए बीस के बी से लेकर हंड्रेड के बी तक, और जो डायमेंशन होना चाहिए वो फोर पॉइंट फाइव से लेके थ्री पॉइंट फाइव होना चाहिए। सिग्नेचर जो होनी चाहिए वो आपको दस के बी से पचास के बी तक होना चाहिए, है ना। नेक्स्ट जरा सा ध्यान दे देना फोटो पे, कभी कभी फोटो की वजह से आपको रिजेक्ट हो जाता है। अब देखिए क्या कौन कौन से सर्टिफिकेट आपको अपलोड करना है। तो आपको मैट्रिक का आपको प्रमाण पत्र यानी कि सर्टिफिकेट, मैट्रिक का मार्कशीट दोनों अपलोड करना है। उसी तरह से ट्वेल्थ का प्रमाण पत्र और ट्वेल्थ का मार्कशीट दोनों अपलोड करना है। अगर आप अनुसूचित जाति में आते हैं, अनुसूचित जनजाति में आते हैं तो उसके लिए आपको जाति प्रमाण पत्र देना पड़ेगा। अत्यंत पिछड़ा वर्ग में आते हैं या पिछड़ा वर्ग के उम्मीदवार है तो अभी आपको क्रीमी लेयर है ना, एनसीएल सर्टिफिकेट आपको देना होगा, ठीक है ना। अगर मान लिया जाए कि कोई महिला जो विवाहित है अगर डीएलएड करना चाहती है, वो अगर वो बिहार की है, तो भाई सबसे पहले तो क्या लिखा हुआ है, आरक्षण का दावा करने वाली विवाहित महिलाओं की जाति अद्यतन क्रीमी लेयर रहित प्रमाण पत्र उनके पिता के नाम एवं पता से निर्गत होना चाहिए, ना कि उनके पति के नाम से। बहुत बढ़िया, ये बहुत बढ़िया बात है। अगर आप बिहार के हैं तो भाई आपके जो आपका, अगर आप बिहार के हैं तो भाई बिहार में जो महिला होगी जो डीएलएड का फॉर्म भरेगी एंट्रेंस एग्जाम का, तो उनकी जो जाति प्रमाण हो, पर होना चाहिए उनके पिता के नाम पर होना चाहिए, ना कि उनके पति के नाम पर होना चाहिए, है ना। ये बातें यहाँ पर स्पष्ट कर दिया है बिहार विद्यालय परीक्षा समिति ने। तो ये है पूरी जानकारी। आप लोगों को कैसा लगा हमारी जानकारी? अगर आपको मस्त लगा, जबरदस्त लगा, तो एक बार जल्दी जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लो ताकि आपको हर एक दिन का नोटिफिकेशन सही टाइम पर आपको मिलता चला जाए, ठीक है। चलिए, तो हम लोग डीएलएड की तैयारी कल से करना स्टार्ट कर देंगे, चार तारीख से स्टार्ट कर देंगे। Thank you guys, thank you Bihar वासियों, सैल्यूट है आप लोग को, बाय बाय।